हेलो दोस्तों, welcome to Dhauladhar updates YouTube channel. तो दोस्तों आज मैं आपके लिए top six breaking news Himachal Pradesh की लेके आया हूं। तो बड़ी खबरें हैं, तो वीडियो पर एंड तक बढ़ रहे हैं ताकि आपको पूरी खबरों के बारे में पता लग सके। हिमाचल प्रदेश में टूटा अब तक का कोरोना रिकॉर्ड। तो कितने कोरोना पॉजिटिव हिमाचल प्रदेश में आ चुके हैं एक ही दिन में और कौन से जिले में आए हैं, पूरी जानकारी बताएंगे। सात सौ इकहत्तर खाली पदों को भरने को मिली मंजूरी, तो कौन से पोस्टें जो है भरी जाएंगी इसके बारे में बताएंगे। हिमाचल प्रदेश में चार हज़ार पद खाली, तो इसके बारे में पूरी जानकारी बताएंगे कौन से पद जो है चार हज़ार खाली पड़े हुए हैं हिमाचल प्रदेश में। जाने कितने रुपए बढ़ा बस किराया। हिमाचल प्रदेश में जैसा कि आपको पता है कि पहले भी मामला उठाया गया था कि बस किराए को बढ़ाने के लिए, तो अब बस किराया बढ़ा दिए गए हैं, तो कितने प्रतिशत बढ़ाया गया है, कम से कम किराया कितना रखा गया है, इसके बारे में पूरी जानकारी बताएंगे। इग्नू की परीक्षाओं को लेकर भी एक बड़ी अपडेट है, तो इसके बारे में बताएंगे। तो वीडियो पर एंड तक बने हैं तभी आपको पूरी जानकारी सही से मिल पाएगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लें और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको आगे आने वाली हिमाचल प्रदेश की हर लेटेस्ट Breaking News की अपडेट हमारे चैनल द्वारा मिल सके। वीडियो सुनता तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलें और नीचे कमेंट सेक्शन में जय हिमाचल जरूर लिखें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज की पहली और बड़ी खबर, बस किराया पच्चीस परसेंट बढ़ाने के फैसले को लागू कराने पर कैबिनेट की मोहर। न्यूनतम भाड़ा भी अब सात रुपये, कम से कम किराया सात रुपये अब जो है इन्होंने कर दिया है। ये होगा प्रस्तावित किराया प्रति किलोमीटर रुपए में। तो इन्होंने साधारण बसें, डिलक्स बसें, वोल्वो बसों का किराया इन्होंने बता रखा है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। प्रदेश में बसों का किराया पच्चीस परसेंट तक बढ़ाने को मंजूरी, तो कैबिनेट को मंजूरी। सोलन कार्यस्थल खरीदेगा विभाग। किराया बढ़ोतरी का विरोध शुरू हो चुका है। कैबिनेट में अन्य फैसले लिए गए हैं। सरकारी बसों में मुफ्त सफर नहीं कर सकेंगे सांसद और विधायक। परिवहन विभाग लेगा अब पैसेंजर एंड गुड्स टैक्स। प्रदेश में कारोबार सरल बनाने को ऑनलाइन होगी छियालीस सेवाएं। अगली बड़ी खबर के बारे में बताते हैं। ढाई साल में सीएम जयराम सरकार ने पचास फीसदी बढ़ा दिया बस किराया। प्रदेश में न्यूनतम किराया भी तीन से बढ़ाकर पहुंचा दिया सात रुपये। कांग्रेस माकपा ने किया विरोध। कोरोना काल में आम आदमी को सरकार ने दिया पांचवां झटका। राशन, बिजली, शराब, पेट्रोल, डीजल भी महंगा कर चुकी है सरकार। तो अब ये होगा किराया क्षेत्र अब पहले, तो इन्होंने किलोमीटर्स के हिसाब से यहाँ पे बता रखा है। इन्होंने किराया हमीरपुर में तीन सौ पैंतीस था पहले किराया, अब पहले टू सिक्सटी एट था, अब तीन सौ पैंतीस कर दिया है, थ्री थर्टी फाइव। तो उन्होंने पूरा हमीरपुर, कांगड़ा, धर्मशाला, चंबा, मंडी, कुल्लू इनके किराए इन्होंने बता रखे हैं। तो सरकार खजाना भरने पर हिमाचल सरकार का जोर, सरकारी जो है खजाना को भरने के लिए जो है हिमाचल सरकार ने जोर डाल दिया है अब, क्योंकि जो आम आदमी के लिए इन्होंने पांचवा झटका जो है दे दिया है। तो अगली बड़ी खबर बारे में बताते हैं। सहायक लाइब्रेरियन के सात सौ इकहत्तर खाली पद भरने की मंजूरी। चौंतीस ईजीएस अनुदेशकों को ग्रामीण विधायक उपासक बनाया गया।
अगली बड़ी खबर, चार हजार पद खाली, फिर भी पंद्रह हजार पीटीए बेरोजगार। प्रदेश सरकार की अनदेखी से पंद्रह हजार प्रशिक्षित शारीरिक शिक्षण बेरोजगार का दंड झेल रहे हैं। प्रदेश भर में शारीरिक शिक्षकों के करीब चार हजार पद खाली चल रहे हैं, जिसमें से मंडी जिला में सबसे अधिक सतारह सौ शारीरिक शिक्षकों के पद खाली पड़े हैं। इसके बावजूद सरकार पद नहीं भर रही है। सीएम जयराम ठाकुर ने सात अक्टूबर 2018 को 2000 पद भरने की घोषणा की थी, लेकिन अभी तक एक भी पद नहीं भरा गया है। इसके अलावा डीपीई के 210 पद भरने से अभ्यर्थियों में रोष है। इन पदों को भरने के लिए बेरोजगार अभ्यर्थी ने सरकार से कई बार गुहार लगाई, लेकिन शिक्षा मंत्री ने हर बार बजट न होने का रोना रोया। वहीं जब सीएम के समक्ष मामला उठाया गया तो मुख्यमंत्री ने 2000 पद भरने का भरोसा दिलाया दिया गया था। तो जो 210 डीई सॉरी डीपीई के पद भर न भरने पर जो है अभ्यर्थियों में रोष है। तो आगे इन्होंने बता रखा है, इसके अलावा स्कूल में 100 से कम संख्या वाले बच्चों की कंडीशन लगातार शारीरिक शिक्षकों के पद न भरने का फरमाना जारी किया गया है। प्रशिक्षण शारीरिक शिक्षक संघ मंडी जिला के प्रधान शशिकांत ठाकुर, कांगड़ा के राजेश्वर ठाकुर, इन्होंने जो है कहा है सरकार से कि पीटीए के पदों को जल्द भरें। अगली बड़ी खबर, इग्नू सितंबर के पहले सप्ताह में करवाएगा यूजी पीजी कोर्स के अंतिम सेमेस्टर की परीक्षाएं। तो एचपीयू भी जो है सितंबर महीने में ही करवाएगा जो अंतिम सेमेस्टर की परीक्षाएं होंगी यूजी और पीजी कोर्सेज की। तो आगे बताते हैं आज की आखिरी और बड़ी खबर, हिमाचल प्रदेश में टूटा कोरोना का अब तक का रिकॉर्ड, एक ही दिन में 110 मामले, सोलन में 42 लोग पॉजिटिव, सिरमौर में एक ही मोहल्ले में 20 लोग और तो जूरी में आईटीबीपी के 18 और जवान संक्रमित, शिमला में 23, सिरमौर 21, कांगड़ा 12, बिलासपुर 3, मंडी, चंबा, ऊना, हमीरपुर 2-2 और कुल्लू में एक मामला आया है एक ही दिन में। तो आप देख सकते हैं कि हिमाचल प्रदेश में दिन प्रतिदिन कोरोना के मामले बढ़ते जा रहे हैं। तो अब जो है हिमाचल प्रदेश में रिकॉर्ड टूट चुका है कोरोना पॉजिटिव का, 110 मामले जो है एक ही दिन में आ चुके हैं। तो आप भी घर में रहें और स्वस्थ रहें। तो ये थी आज की पाँच सॉरी छः बड़ी खबरें। तो अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को आप लाइक करना बिल्कुल नहीं भूलें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर रखें ताकि आपको आगे आने वाली हिमाचल प्रदेश की हर लेटेस्ट Breaking News की खबर मिलती रहे। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलें ताकि उनको भी टॉप 6 Breaking News के बारे में पता लग सके। तो अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय हिमाचल।